उत्तर कोरिया के तानाशाह Kim Jong Un के स्वास्थ्य को लेकर अटकलें लग रही हैं। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि Kim Jong Un की हार्ट सर्जरी के बाद उनकी हालत बहुत नाजुक है। बताया गया कि वो ब्रेन डेड हो चुके हैं। इसी बीच एक और बात सामने आई है। उत्तर कोरिया के सैन्य शासक Kim Jong Un की हालत गंभीर होने के बीच उनकी छोटी बहन Kim Yo Jong देश के सबसे ताकतवर व्यक्ति के तौर पर सामने आई हैं। संभावना ये भी जताई जा रही है कि यदि किम की सेहत में जल्द सुधार नहीं होता है तो उनकी बहन Kim Yo Jong सत्ता संभाल सकती है। Kim Jong Un की छोटी बहन Kim Yo Jong है, जो पिछले दो सालों से किम के आसपास अक्सर देखी जाती हैं। Kim Yo Jong के बचपन के बारे में ज़्यादा जानकारी तो नहीं है, लेकिन 26 सितंबर 1927 को जन्मी Kim Yo Jong कोरिया के तानाशाह से चार साल छोटी हैं। यो ने सीनियर सेकेंडरी उत्तरी कोरिया में ही किया था और इसके बाद वो Kim Il Sung military university में पढ़ी। आगे की पढ़ाई के लिए वो स्विट्जरलैंड गई, जहां 2000 तक पढ़ाई के बाद वो घर लौटी। कहा जाता है कि इस दौरान वो नाम बदल कर रहा करती थी। वो सत्ताधारी वर्कर्स पार्टी की शक्तिशाली केंद्रीय समिति की उपाध्यक्ष हैं। इकतीस वर्षीय किम यो अपने भाई और तानाशाह Kim Jong Un की विश्वास पात्र हैं। सत्ताधारी पार्टी पर उनकी मजबूत पकड़ बताई जाती है। साउथ कोरिया और चाइनीज अधिकारियों ने Kim Jong Un को लेकर आई खबरों को एक तरह से खारिज किया है। तो अमेरिका ने कहा कि उसके पास उत्तर कोरिया के राष्ट्रपति को लेकर कोई जानकारी नहीं है। रिपोर्ट्स में ये कहा गया है कि स्वास्थ्य ठीक नहीं होने की वजह से Kim Jong Un सरकार के अहम कार्यक्रमों में मौजूद नहीं रहे। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में कहा जा रहा है कि यदि 36 वर्षीय Kim Jong Un की तबीयत में सुधार नहीं होता है तो उनकी बहन और विश्वास पात्र Kim Yo Jong देश की अगली तानाशाह हो सकती हैं। Kim Jong Un अपने परिवार की तीसरी पीढ़ी के नेता हैं। 2011 में पिता किम जोंग की हार्ट अटैक से मौत के बाद किम जोंग जूनियर ने सत्ता संभाली। 1948 में देश के गठन के बाद से ही किम के परिवार का उत्तर कोरिया की सत्ता पर कब्जा रहा और हर नेता की मौत के बाद इस तरह के सवाल उठे कि अब गद्दी कौन संभालेगा, क्या किम वंश का शासन समाप्त हो जाएगा। लेकिन तीनों ही किम ने इन सवालों को गलत साबित किया और शासन पर अपनी मजबूत पकड़ कायम रखी। Kim Jong Un के शासन में उत्तर कोरिया ने अमेरिका के विरोध के बावजूद परमाणु हथियार और मिसाइलों से अपनी शक्ति खूब बढ़ा ली है। मीडिया और दुनिया से काफी अलग थलग रहने वाले तानाशाह परिवार की ये बेटी पहली बार साल 2010 में पिता के साथ वर्कर्स पार्टी ऑफ कोरिया के कन्वेंशन में दिखी। इसके बाद करीब तीन साल बाद वो अपने पिता के अंतिम संस्कार के मौके पर सामने आई, लेकिन उनकी असल राजनीतिक सक्रियता साल 2014 से शुरू हुई। माना जाता है कि वो बतौर पॉलिटिकल एडवाइजर अपने भाई की मदद करने लगी।
किम जोंग उन की सेहत को लेकर रहस्य बरकरार है। इस बीच अगर 36 साल के किम जोंग उन की मौत हो जाती है तो फिर उत्तर कोरिया की सत्ता संभालने की कतार में उनकी बहन Kim Yo Jong खड़ी हैं। जैसे संभावना है कि किम जोंग उन की रहस्यमय मौत होती है तो Kim Yo Jong ही उत्तर कोरिया की अगली तानाशाह बनेगी। दुनिया भर के विशेषज्ञों की माने अगर ऐसा होता है तो Kim Yo Jong अपने भाई से भी ज़्यादा निर्दयी साबित हो सकती है। ये अपने भाई से भी ज़्यादा निर्दयी साबित क्यों हो सकती है और ख़तरनाक क्यों है, हम आपको बताते हैं। Kim Yo Jong को लेकर दुनिया भर के विशेषज्ञों का मानना है कि ये अपने भाई से भी ज़्यादा खतरनाक और हार्टलेस हो सकती है। ऐसा इसलिए क्योंकि Kim Yo Jong में हथियारों के विकास का जुनून कई बार दिख चुका है। अगर भाई की मौत के बाद वो सत्ता में आती है तो वो किम इल सुंग द्वारा 1948 में शुरू की गई देश की सत्ता पर परिवार की अटूट पकड़ को जारी रखेंगी। यो जोंग अपने भाई की राजनीतिक सलाहकार होने के साथ साथ उनकी सुरक्षा में अहम जिम्मेदारी संभालती रही हैं। ये उनका अपने भाई को लेकर पॉजिटिवनेस है। जैसे सिंगापुर और हनोई में समिट के दौरान सिगरेट के शौकीन तानाशाह जब खत्म हो चुकी सिगरेट के बट को एशट्रे में रखते थे तो यो जोंग उसे खुद कलेक्ट करती थी। उनका मानना है कि उनके भाई का डीएनए सैंपल किसी भी देश या एजेंसी के हाथ लगा तो उन्हें नुकसान हो सकता है। यहाँ तक कि वार्ता के दौरान मिले गुलदस्ते भी वो भाई के हाथ में आने से पहले ले लेती थीं। किम जोंग उन के शासन में उत्तर कोरिया ने अमेरिका के विरोध के बावजूद परमाणु हथियार और मिसाइलों पर अपनी शक्ति बढ़ा ली है। यही वजह है कि अब दुनिया के एक्सपर्ट्स को डर है कि किम जोंग की मौत के बाद बहन भी ऐसा ही रुख अपनाएगी। यो जोंग का उन दो दफ्तरों में भी खासा दखल देखा जाता है जहां गलत सही कामों से परिवार और देश के लिए हार्ड कैश जमा किया जाता है। इन दफ्तरों को ऑफिस 38 और 39 के नाम से जाना जाता है, लेकिन इनकी कोई सही जानकारी नहीं मिलती है। Yo Jong propaganda and agitation department की पहली वाइस डायरेक्टर हैं। माना जाता है कि किम जोंग उन की विदेशों में उत्तर कोरिया के अंदर सार्वजनिक छवि बनाने के पीछे Kim Yo Jong का ही दिमाग है। साथ ही Kim Yo Jong North Korea army की महिला यूनिट को भी संभालती है। अगर किम जोंग की हालत में सुधार नहीं आता तो उनकी बहन सत्ता संभाल सकती हैं। वहीं माना यह भी जा रहा है कि उनका विरोध भी किया जा सकता है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.